अस्सलाम बच्चों, आज हम जो Taro's Reward लेसन को कंटिन्यू करते हैं। प्रीवियस क्लास में मैंने ये कहा था कि तारो फाइनली अपने पेरेंट्स को साके पिलाता है और सब मुतमईन हो जाते हैं। तो बच्चों, उसी दिन दोपहर आफ्टरनून का वक्त था, तो एक पड़ोसन औरत तारो के घर विज़िट करती है। तो तारो के जो फादर होते हैं उस औरत को वन कप ऑफ साके देते हैं। वो औरत ग्रीडीली, ग्रीडीली मतलब लालची से उस कप को पी जाती है और तारो उस औरत को सारी कहानी सुना देता है बच्चों। The magic waterfall क्या था, किस तरह से उसे साके मिला, सब के बारे में तारो उस औरत को कहानी सुना देता है। तो उस औरत सबको शुक्रिया अदा करके वहाँ से जल्दबाजी में घर के बाहर निकल आती है। आकर सारे गांव में जो खबर थी, न्यूज़ सब कुछ फैला देती है बच्चों। तो धीरे धीरे करके एक एक करके तारों के घर गांव वाले आने लगते हैं और साके पीने लगते हैं और मैजिक वाटरफॉल की कहानी सुनकर जाने लगते हैं बच्चों। तो एक घंटे के अंदर अंदर तारों के घर में साके ख़त्म हो जाता है। तो अगले दिन सुबह होती है तो जल्दी जग जाता है तारो। बहुत बड़ा पिचर, पिचर मतलब मटकी, उसके घर में सबसे बड़ी मटकी उठाता है तारो और वाटरफॉल के पास चलता है। तो बच्चों, जैसे वाटरफॉल के पास पहुंचता है तो मंज़र को देखकर वहाँ के तारो हैरान हो जाता है, सरप्राइज़ हो जाता है। क्यों? क्योंकि वाटरफॉल के पास उससे पहले सारे नाइबर्स, सारे विलेजर्स जो है ऑलरेडी पहुँचे हुए हैं। तो उसमें से एक विलेजर वाटरफॉल के नीचे खड़े होकर पानी टेस्ट कर रहा है और बार बार टेस्ट करता जा रहा है। फाइनली वो ये चिल्लाता है कि ये साके नहीं है, सिर्फ और सिर्फ ठंडा पानी है, कोल्ड वाटर है, ये बिल्कुल साके नहीं है। तो सारे लोगों को समझ में आ जाती है बात कि वो साके नहीं है, सिर्फ ठंडा पानी है। तो लोग बच्चों चिल्लाने लगते हैं, तो कहते हैं कि तारो ने हमें चीटिंग की है, तारो हैज़ ट्रिक्ड अस, तारो ने हमें धोखा दिया है, चलो तारो को पकड़ो, इसी वाटरफॉल के अंदर तारो को डुबो दो। तो तारो भी बहुत होशियार आदमी था बच्चों, एक पत्थर के पीछे खड़े होकर सब कुछ देख रहा था और उसे मालूम था कि उसके जान के लिए ख़तरा है। तो तारो जाता नहीं है तो उनको तारो मिलता नहीं है। तो थोड़ी देर के बाद एक एक करके गांव वाले वापस अपने घरों को निकल जाते हैं। तो तारो को शक होता है बच्चों कि भाई ये क्या हुआ, मुझे तो साके मिला इस वाटरफॉल से, तो ये लोग चिल्ला रहे हैं कि ठंडा पानी है, चलो चलकर देखते हैं। तो तारो वहाँ पर जाता है बच्चों, जाकर पानी पीता है। तो वो जो तारो के लिए वाटरफॉल साके ही देता है, तो साके ही होता है तारो के लिए। क्यों? तारो एक फर्माबरदार और एक नेक इंसान था, एक फ़िक्रमंद बेटा था, तो इस वजह से मैजिक वाटरफॉल तारो के लिए साके देता है और दूसरे लोगों को सिर्फ और सिर्फ ठंडा पानी देता है बच्चों। तो ये जो ख़बर है तारो की और मैजिक वाटरफॉल की, द एम्परर ऑफ जापान तक पहुंच जाती है। एम्परर मतलब बादशाह। तो बादशाह फरमान भी जाता है कि चलो तारो को पकड़कर मेरे सामने पेश करो। तो तारो को लाया जाता है दरबार में। तो एम्परर ऑफ जापान बहुत खुश हो जाते हैं। खुश होकर 20 सोने के सिक्के, 20 पीसेस ऑफ गोल्ड तारो को इनाम में दे देते हैं बच्चों। और उस शहर का जो मशहूर और ख़ूबसूरत फाउंटेन होता है उसे तारो का नाम दे देते हैं। और सारे बच्चों से ये कहते हैं एम्परर ऑफ जापान कि आप सब लोग अपने अपने माँ बाप पेरेंट्स की इज्जत करें और फर्मा बरदार बने, तारो जैसा बने, ताकि आपको भी तारो जैसी नसीब हासिल हो। तो बच्चों, मोरल ऑफ द स्टोरी ये है कि हम सबको अपने माँ बाप की कदर करना है और उन, उनके लिए हमें फ़िक्रमंद रहना है। तो ये थी कहानी बच्चों, आप दोबारा सुने और क्वेश्चन एंड आंसर्स करने की भी कोशिश करें। लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलें। जज़ाकल्लाह।